शांती नगर सुपेला इस्तित बीम शाह हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने गंभीर अवस्था में लाये गए एक बुज़ूर्ग मरीज को स्वस्थगर उसे नया जीवन प्रदान किया है। उप्चार उपरांत बुज़ूर्ग को शनिवार को डिस्चार्ज कर दिया गया। जी जांच के उपरांत डॉक्टरों ने पाया की मरीज को हार्ट अटेक आया हुआ है। मरीज का रक्त चाप और दिल की धड़कन भी कम थी। जिसे कॉडियोजनिक शोक कहा जाता है। रिष्टेदारों से चर्चा करने के उपरांत मरीज की एंजियोप्लास्टिक की डॉक्टर S के सकसेना एवं डॉक्टर सतीर सूर्यवनसी ने एंजियोप्लास्टी में पाया की दाएं और भाएं और की धमनिया बंद थी। मरीज की दिल की धड़कन भी कम होने से टेंपरेरी पेस मेकर डालकर धड़कने बढ़ाई गई। मरीज के इलाज की पूरी प्रक चार तरिक को हमको एमर्जनसी में कॉल आया कि मरीज जो गरीज साधेनों बजे आकर यहां पर एडमिट हुए और इनके करीब 75 वर्षी जो पेशेंट है इनके सीने के बीचों बीच दर्द हुआ था एमर्जनसी में आया हमने इनका ECG किया तो ECG में हमने पाया कि इनको ब्लड पेशर भी कम था दिल की धड़कन भी कम थी तो ब्लड पेशर कम था धड़कन कम थी इनको मेजर हाट टेक था तो ऐसे मरीज का एमर्जनसी में प्राइमरी एंजियो प्लास्टी होता है कि जो एक gold standard treatment है तो मरीज जान बचाने के लिए यह treatment करना जरूरी है तो मरीज इसके रिष्टेदारों से बात करके हमने इन मरीज को एमर्जनसी में हमने एंजियो प्लास्टी के लिए कैटलर में लिया एंजियोग्राफी कक्ष में और एंजियोग्राफी के टाइम ब्लड पेशर कम था इसलिए ब्लड पेशर बढ़ाने की दवाईया वगरे दी गई जब हमने एंजियोग्राफी किया सर्प्राइज ही तो राइट साइड के आर्ट्री एकदम छोटी थी लेफ्ट साइड के आर्ट्री दोनों बड़ी थी इनकी तो जैसे हमने एंजियोग्राफी किया तो हमने देखा कि दोनों आर्ट्री इनकी जो लेफ्ट सर्कंफ्लाइक और L.A.D. आर्टरी है जो दोनों हार्ट को सप्लाय कर रही है आधा आधा हार्ट वो दोनों नसे 100% बन थी और एंजोग्राफी के टाइम मरीज को काडेक अरेस्ट हुआ और हमको मरीज को रिवाइब करना पड़ा काडेक मसाज देना पड़ा कम से कम 10-15 मिनिट मसाज देना पड़ा और उसके बाद मरीज रिवाइब हुआ ब्लड पेशर बढ़ाने की 3-4 दवाइया मरीज को दी गई और खुन पतला करने की दवाइया भी दी गई धरकन जो कम थी उसके कारण हमने मरीज को टेंडरी पेसमेकर भी डाला उसके बाद मरीज को वेंटिलेटर पर टाल गया उसके बाद मरीज की गंबी स्थीती के बारे में हमने रिष्टतार को बताया ऐसे मरीज बहुत ही कम होते हैं जिनकी दोनों नस एक साथ बंद हो और डबल हाट अटेक उनको आया और क्यूंकि राइट साइट का सपोर्ट बिलकुल भी नहीं था और लाखों में एक मरी की और लेफ्ट एलेड का भी आट्री हमने ओपन किया जैसे हमने नस को खोला उसके बार मरीज का रेस्पॉंस आना शुरू हुआ बलड पेशर उसका दिरे दिरे बड़ा ऐसे कंडिशन को काडियोनिक शॉक मुलते हैं और काडिक अरेस्ट वाला पेशेंट और कंप्लीट ह तो एसे मरीज को वेंटिलेटर से बाहर लाया गया और ऐसे critical condition में हमारी पूरी ICU के टीम और काडियक टीम ने ऐसे मरीज को मैनेज किया और तीन दिन के बार मरीज को वेंटिलेटर से निकाला गया और देले देले उसका kidney का जो डामेज हुआ वो भी recover हुआ है और मरीज अब काडे एक हॉस्पिटल में जाईए जहां पर एंजोग्राफी एंजोप्लास्टी की सुविधा है और यहां पर SMC BM शा हॉस्पिटल में 24 अवर्स 24 गंटे हम एंजोग्राफी एंजोप्लास्टी ताकि आपकी जान बच सके यह फैसिलिटी देने के लिए हम हाजिर है और यह ट्रीट्मेंट करके आपकी जान बच सकती है यह मेरा मेसेज इंपोर्टन है आपके लिए और टाइम इस मसल जो टाइम है वो मसल है क्योंकि अगर आप टाइम बेस्ट करते हैं तो आपकी जान बी जा सकते है इसलिए टाइम मत बेस्ट करिए अगर आपको लगता है कि आपकी सीने के बीचों भी जकडन मैसो सो रही है पसीना आ रहा है तो तुरंत आप अस्पताल जाईए और इलाज की जो फासिलिटी अवेलेबल है उसक नस्ख खोलेंगे और हम ईश्वर का साथ लेंगे साथ में कि हम तो करी रहे है महनत व रिश्वर का साथ लेकर हम नस्ख खोल कर हम उम्मीद करेंगे कि मरीज की तरव सरा करने नाकि निजा massively के किइसे, कैसे लोग आपको पूहिए? किसे दाक्टर लोग आपके लिए मैनद कि अच्छा रहा रिस्पॉंस है। ग्रेंडेशियन न्यूस के लिए संजय दुए।